स्वागत है मेरे channel SK helping hand tutorials में। ऑनलाइन क्लासेस चलते हुए वक्त हो चुका है तो अब समय आ चुका है प्रथम परख का और इसके लिए शिक्षा विभाग के द्वारा आदेश भी जारी कर दिया गया है। आप देख सकते हैं कार्यालय निदेशक माध्यमिक शिक्षा राजस्थान बीकानेर के द्वारा यह आदेश जारी कर दिया गया है और इसमें प्रथम परख के बारे में स्पष्ट निर्देश दिया गया है। दोस्तों, इसकी सबसे अलग बात यह है कि जो प्रथम परख होना है वह एक ही दिन पे हो जाएगा। जी हाँ, एक ही दिन 9 सितंबर का दिन निश्चित किया गया है, यह परीक्षा होगी और इसके लिए हमें बैट ले लिंक उपलब्ध करवा दिया जाएगा 9 सितंबर को और उसके बाद हमें विद्यार्थियों की यह परीक्षा लेनी है। अब इसका पाठ्यक्रम हमारा क्या-क्या रहेगा, उसका पैटर्न क्या होगा, किस प्रकार के प्रश्न आएंगे, तो यही सब इसमें स्पष्ट दिया गया है। परख की तिथि जो है वह 9 सितंबर को होगी और उसी दिन हमें इसके प्रश्न पत्र मिल जाएंगे। 9 सितंबर याद रखिएगा। इसके बाद आपके पाठ्यक्रम क्या रहेगा, तो ई कंटेंट के द्वारा जितना भी हमें अब तक पाठ दिए गए हैं प्रत्येक विषय के, वे सभी पाठ इसमें सम्मिलित लिए जाएंगे। यदि किसी विषय का कोई काम नहीं आया, कोई भी पाठ नहीं आया, तो उस विषय का मूल्यांकन बाद में लिया जाएगा। इसका पैटर्न क्या रहेगा दोस्तों, यह जो है एक बहुवैकल्पिक प्रश्न पत्र होगा और सम्मिलित प्रश्न पत्र होगा, अर्थात एक ही प्रश्न पत्र में सभी विषयों को शामिल कर दिया जाएगा और प्रत्येक विषय 20 अंक का होगा। वापस बता देते हैं, प्रत्येक विषय 20 अंक का उसी प्रश्न पत्र में प्रश्न आ जाएंगे और ये बहुवैकल्पिक प्रश्न होंगे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का रहेगा, तो अर्थात प्रत्येक विषय के 20-20 प्रश्न आएंगे। जैसे कक्षा 1 और 2 का हिंदी और गणित का प्रश्न पत्र आएगा तो कुल चालीस, चालीस अंक का यह होगा। कक्षा 3 से 5 तीन विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित का होगा तो यह कुल 60 अंक का होगा, जिसमें 20-20 अंक प्रत्येक विषय के रहेंगे। कक्षा 6 से 10 में यह 6 विषयों का रहेगा, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत, प्रत्येक विषय 20 अंक का। कक्षा 11 और 12 में भिन्नता रहेगी। जो अनिवार्य विषय है अंग्रेजी और हिंदी, इसका एक सम्मिलित प्रश्न पत्र आएगा और वैकल्पिक विषयों के पृथक पृथक प्रश्न पत्र आएंगे। अब क्योंकि कक्षा 9 से 12 विद्यार्थी विद्यालय में आने लग गए हैं और कुछ नहीं भी आ रहे होंगे, तो इसके लिए क्या निर्देश है, इसमें स्पष्ट दिया गया है कि जो विद्यार्थी विद्यालय आ रहे हैं वे विद्यालय में ही परीक्षा दे देंगे, उन्हें हमें प्रश्न पत्र उपलब्ध करवाना होगा।
उसका हम बोर्ड पे कराएँ या प्रिंट उनको निकाल करके हमें देना है। इसके लिए एसएफजी से हम राशि ले सकते हैं, एसएफजी ग्रांट से हम फ़ी आ, लेंगे राशि। और जो विद्यार्थी नहीं आ रहे हैं, कक्षा 9 से 12 की बात हो रही है, जो विद्यार्थी नहीं आ रहे हैं, जिन्होंने माँ बाप ने स्वीकृति नहीं दी है, तो उन्हें हमें इसकी पहुँच सुनिश्चित करनी है और इसके लिए 10 तारीख निश्चित की गई है। 10 तारीख तक हर हाल में यह प्रश्न पत्र उन विद्यार्थियों तक पहुँच जाना चाहिए। ये तो हो गई बात कक्षा 9 से 12 की। अब बाकी की कक्षाएँ रहती हैं कक्षा 1 से लेकर के 8 तक, तो विद्यार्थी आ नहीं रहे तो उन्हें हमें यह प्रश्न पत्र पहुंचाना है। जो बच्चे ऑनलाइन जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप के माध्यम से, उन्हें व्हाट्सएप के माध्यम से यह भेजना है और उनसे यह जो है वे अपने कागज़ वगैरह पे करेंगे। अगर हम हार्ड कॉपी देते हैं तो वो हार्ड कॉपी उन्हें उपलब्ध कराएँगे और फिर हमें उनसे यह हार्ड कॉपी ले लेनी है। और यह हार्ड कॉपी हमें कब तक लेनी है तो इसकी भी एक निश्चित तारीख हमें दे दी गई है। यह अंतिम तारीख है 13 सितंबर को इसकी हल की हुई हार्ड कॉपी विद्यार्थी से लेना हमें सुनिश्चित करना है। 13 सितंबर ध्यान रखेंगे, 13 सितंबर से हमें चूकना नहीं है। 13 सितंबर तक हमें ले लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पष्ट दिया गया है कि 13 सितंबर तक हम इसको ले लेंगे और विद्यार्थी कोष या एसएफजी से इसके लिए प्रिंटिंग का खर्चा हम ले सकते हैं। इसकी प्रपत्र की जांच विषय अध्यापक करेंगे, उसके बाद वे कक्षा अध्यापक को लिस्ट दे देंगे और यह जांच हमें कब तक करनी है तो इस जांच के लिए अंतिम दिनांक हमें दे दी गई है 16 नौ 2021, यानी कि 16 नौ 2021 तक हमें इसकी जांच करके देनी है। गैर सरकारी विद्यालयों में भी वहाँ पे पढ़ाए गए सिलेबस के अनुसार जो है वहाँ पे परीक्षा होगी, तो प्रथम परख की परीक्षा सभी विद्यालयों में की जाएगी। इसका पृथक से रिकॉर्ड संधारण हमें करना है। ये बात फिर से बहुत इम्पोर्टेंट हो जाती है क्योंकि इसके अंक आगे जुड़ेंगे। विद्यार्थियों के प्रथम परख के रिकॉर्ड का संधारण पृथक पंजिका में कर विद्यालय में सुरक्षित रखा जाना है। ध्यान रखिए, पृथक पंजिका में हमें इसका जो है संधारण करना है। इसके बाद आपका वेटेज कितना रहेगा, क्योंकि प्रायकर विद्यार्थी यह सोचते हैं कि इस परीक्षा का कोई महत्व नहीं, तो इसका महत्व है। कक्षा जो है बोर्ड की कक्षाओं के लिए कुल अंकों का 20% रहेगा और गैर बोर्ड कक्षाओं के लिए यह प्रथम परख में अर्जित अंकों का वेटेज कुल अंकों का 10% रहेगा।
तो जो भी कुल अंक की उस विषय की परीक्षा होगी उसमें 10 प्रतिशत अंक इस परीक्षा में प्राप्त किए गए अंकों का योगदान रहेगा, जबकि बोर्ड में 20 प्रतिशत रहेगा। तो परीक्षाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, बहुवैकल्पिक परीक्षा है। 9 सितंबर को मूल्यांकन पत्र उपलब्ध होंगे। 10 तक हमें प्रत्येक विद्यार्थी तक उसकी पहुंच सुनिश्चित करनी है और अट्ठारह तारीख तक इसकी जांच भी हमें कर लेनी है। दिनांक तेरह तक यह हमें वापस विद्यार्थियों से प्राप्त कर लेने हैं, उन विद्यार्थियों से जिन्हें हमें घर घर जा कर के संपर्क करना है। तो उम्मीद है आपको सभी यहाँ पे सूचना मिल गई है और किसी भी प्रकार की समस्या है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। Do subscribe my channel.